तो दोस्तों चलिए आज हम जानते हैं कि ऐसी कौन सी मछली है जो अपने बच्चे को दूध पिलाती है। तो जैसे ही हमारे दिमाग में ये बात आती है कि दूध देने वाली मछली, तो कहीं ना कहीं हम अपने दिमाग में व्हेल को लाते हैं कि व्हेल ही एक ऐसी मछली है जो अपने बच्चे को दूध पिलाती है। तो ये बात तो फिक्स है कि व्हेल अपने बच्चे को दूध पिलाती है, लेकिन दोस्त आप लोग ये ना भूलिए कि व्हेल कोई मछली नहीं बल्कि ये एक मैमल्स है। इसके पास मैमरी ग्लैंड है, ये अपने बच्चे को दूध पिलाती है, लेकिन ये एक मैमल्स है, कोई मछली नहीं। दोस्तों इस दुनिया में दूध देने वाली मछली बस एक ही है जिसका नाम है discus fish, और आप इस मछली को बखूबी इस वीडियो में देख पा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, बस एक यही मछली है जो अपने बच्चे को दूध पिलाती है। हकीकत में ये कोई दूध नहीं देती, बल्कि इस मछली का म्यूकस सेक्रेशन होता है और इसी म्यूकस सेक्रेशन को पीकर इसके बच्चे जो हैं बड़ा होते हैं। और ये मछली हमेशा अपना रंग बदलती रहती है, जैसे कि एक हमिंग बर्ड अपने रंग को बदलती रहती है। अभी जिस जीव को आप इस वीडियो में देख रहे हैं, इसके बारे में भी लोग धारणा रखते हैं कि यह भी एक ऐसी मछली है जो दूध देती है। तो दोस्तों मैं बता दूं कि इसका नाम है sting ray, जिसे हिंदी में हम sakuchi भी बोलते हैं, लेकिन यह कोई दूध नहीं देती। लेकिन इसके बारे में एक रहस्य ज़रूर है कि इसके जो टेल है उसमें ब्लेड सा स्ट्रक्चर होता है, जिसके लग जाने से आपको घाव ज़रूर हो सकता है। इसकी बहुत सारी प्रजातियां हैं जो आपके लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है, क्योंकि उनके टेल में बहुत ही ख़तरनाक वेनम रहता है। अगर आप इस वीडियो में कुछ भी नया सीखे हों, चाहे एक वर्ड ही क्यों ना हो, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए।